एवरीवन, क्या हाल चाल? Welcome to Unacademy Toppers. My name is Hitesh Devnani और केमिस्ट्री एजुकेटर एंड मेंटोर। जिद बैच बेटा लाइव हो चुका है, लेकिन फिर भी कुछ बच्चे बोल रहे थे कि सर अगर एक बार हमें शेड्यूल पता चल जाए, मतलब कौन से दिन कौन सी क्लास होने वाली है, कैसे हम लोग प्रैक्टिस करने वाले हैं, तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। देखा, तो इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आप लोगों को शेड्यूल बताने वाला हूं। उससे पहले बेटा समझ लीजिए कि जिद बैच क्या है। जिद बैच एक रास्ता है आप लोगों का केमिस्ट्री की सारी प्रॉब्लम दूर करने का। हमारा टारगेट बेटा 180 रहेगा, क्योंकि जब हम 180 का टारगेट लेके चलेंगे तो डेफिनेटली 150, 160 के ऊपर लेके आएंगे मार्क्स केमिस्ट्री में। और आप लोगों को भी पता है कि अगर आप लोगों ने 150, 160 मार्क्स स्कोर कर दिए केमिस्ट्री में तो सिलेक्शन आपका ऑलमोस्ट इंश्योर हो जाएगा। तो जिद बैच एक रास्ता है, एक सफर है आप लोगों का नॉन सिलेक्शन से लेके सिलेक्शन तक का, जिसमें हम लोग एक्सटेंसिव क्वेश्चन प्रैक्टिस करने वाले हैं। लगभग लगभग 4000 से 5000 क्वेश्चन हम लोग प्रैक्टिस कर लेंगे। और जो आप लोग के वीक टॉपिक्स हैं, जब हम प्रैक्टिस करेंगे तो हमें पता चलेंगे कि यार आप लोग कहां पे कमजोर हो, आप लोगों के क्या वीक टॉपिक्स है, उसे वीक टॉपिक्स को भी कवर करवाया जाएगा। तो दोनों जगह आप लोगों का काम होने वाला है। चलिए अब बात करते हैं शेड्यूल की कि क्या शेड्यूल रहेगा जिद बैच का। ठीक है, आपका जो बैच स्टार्ट हो रहा है वो बेटा 27 मार्च से हो रहा है, बिल्कुल सही है। ठीक है, स्टार्टिंग में हम लोगों ने चैप्टर वाइज रखा है ताकि एक बार फटाफट से जल्दी जल्दी चैप्टर वाइज खत्म कर दें, उसके बाद आप लोगों के फुल लेंथ मॉक टेस्ट है। और चैप्टर वाइज में भी क्या कॉम्बिनेशन रखा है, फिजिकल केमिस्ट्री और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री को कवर करा है साथ में। जैसे देखिए एटॉमिक स्ट्रक्चर फिजिकल केमिस्ट्री का चैप्टर, केमिकल बॉन्डिंग हम लोगों ने इनऑर्गेनिक का ले लिया, फिर स्टेट्स ऑफ मैटर, फिर एस ब्लॉक। तो आप देखोगे फिजिकल केमिस्ट्री और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री बहुत सोच समझ के इन दोनों को साथ में रखा गया है ताकि एक में आप लोगों के न्यूमेरिकल्स रहे और एक में आप लोगों के थ्योरी टाइप के क्वेश्चंस रहे, तो दोनों चीजें हमारी कवर होते हुए चलेंगी। फिर देखिए 29 मार्च को थर्मोडायनेमिक्स और हाइड्रोजन हो जाएगा, इक्विलिब्रियम रिडॉक्स हो गया, सॉलिड स्टेट सरफेस केमिस्ट्री हो गया। ठीक है जी, तो ये आपका 31 मार्च को हो गया। फिर आप लोगों का 1 अप्रैल मोल कॉन्सेप्ट, पीरियोडिक टेबल और सोल्यूशन। अब यहाँ पे जैसे तीन चैप्टर हैं तो आप देखना नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पे ज्यादा रहेंगे। ठीक है, ठीक है, तो ये आपका 1 अप्रैल हो गया। अब देखिए 2 अप्रैल को कोई भी क्लास नहीं है, क्योंकि आप 2 अप्रैल को देखोगे तो संडे है, संडे आप लोगों का ऑफ रखा है। मंडे टू सैटरडे आप लोगों की क्लासेस रहेंगी और संडे को जितनी भी क्लासेस आपकी उस वीक में हुई हैं उसको आप लोगों को रिवाइज करना है, आप लोगों को होमवर्क दिया जाएगा संडे के लिए। ठीक है, है ना। फिर आप लोगों का 3 अप्रैल को देखिए, फिर अगेन आ गया आप लोगों का। जैसे 4 अप्रैल को देखिए पी ब्लॉक, पी ब्लॉक अब मैंने साथ में ले लिया है क्लास 11 और क्लास 12 का। ठीक है, फिर आप देखिए 5 अप्रैल coordination compound, polymers, DNF block. तो ये पूरा का पूरा क्या रहेगा, थ्योरेटिकल। यहाँ पे हमारे थोड़े बहुत थोड़े बहुत कॉन्सेप्चुअल बन सकते हैं, लेकिन ये क्या रहेगा, थ्योरेटिकल रहेगा। फिर 6 अप्रैल को ले लिया मैंने पूरी ऑर्गेनिक कंप्लीट, है ना, बहुत सारे क्वेश्चंस लेके आएंगे, ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक करेंगे। ऐसे ही बेटा 7 अप्रैल को हमने ऑर्गेनिक कंप्लीट, मतलब ऑर्गेनिक को सेपरेट रखा गया है और जनरली कॉम्बिनेशन किसका बनाया है, फिजिकल केमिस्ट्री और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का, ऑर्गेनिक कंप्लीट बनाया है। ठीक है, अभी मैंने जो फुल ऑर्गेनिक के दो सेशन लगाए हैं, है ना, इसके बाद मैं आप लोगों की परफॉर्मेंस देखूंगा।
है ना, कि देखो यार ये एक क्लोज्ड एनवायरनमेंट है, इसमें सिर्फ और सिर्फ मैं रहूंगा और आप रहेंगे, तो अगर कोई भी चेंजेस करने होंगे इस शेड्यूल में तो वो आपसे कंसल्ट करके उसी टाइम पे कर दिए जाएंगे। जैसे अभी मेरे को लगता है कि यार ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अगर मैं दो सेशन आपको करवाऊंगा फुल ऑर्गेनिक के, तो आपकी ऑर्गेनिक अच्छी हो जाएगी। लेकिन सपोज करिए यार उस टाइम पे ऑर्गेनिक में आपको अभी भी डाउट है कि नहीं सर एक और सेशन ऐसा लगा लीजिए, तो कोई लोड की बात नहीं है, we are very much flexible, ठीक है। तो आप लोगों का एक और ऑर्गेनिक का सेशन लग जाएगा, क्योंकि क्या है ना यार इस बैच में और कोई भी नहीं है, आप लोगों की केमिस्ट्री की एक्सटेंसिव प्रैक्टिस हो रही है, तो आप लोगों का डायरेक्ट कम्युनिकेशन मेरे से रहेगा, तो जो भी आपके इश्यूज रहेंगे वो डायरेक्टली मैं सॉल्व करने वाला हूं। इसीलिए यार इस, इस बैच पे मैं काम 50 दिन से कर रहा हूं, है ना, and this is my dream batch, ऐसा समझ लीजिए, है ना। तो कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, आप लोग जैसा बोलोगे उस हिसाब से हम लोग थोड़ा बहुत फ्लेक्सिबिलिटी के साथ शेड्यूल चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। फिर आप लोगों का एट्थ अप्रैल से चीजें स्टार्ट हो जाएंगी और मॉक टेस्ट आ जाएंगे फुल लेंथ। अब देखिए धड़ाधड़ धड़ाधड़ फुल लेंथ मॉक टेस्ट ही मॉक टेस्ट है, मॉक टेस्ट ही मॉक टेस्ट है, फुल लेंथ हमको देने हैं, फुल लेंथ हमको देते जाने हैं, ठीक है। तो आप लोगों का ट्वेंटी सेवेंथ मार्च से स्टार्ट हो जाएगा। कायदे से बेटा आप लोग का ट्वेंटी सेवेंथ अप्रैल को खत्म हो जाएगा, लेकिन इसके बाद भी आप बोलोगे कि नहीं सर और प्रैक्टिस की जरूरत है और क्वेश्चन करवा दिए, तो वो भी बिल्कुल हो जाएगा। जैसा कि मैंने बोला कि दिस इज माय बैच, सिर्फ और सिर्फ मैं ही हूं इस बैच में, तो कोई भी आप लोगों को टेंशन है, कोई भी दुख दर्द है, कुछ चीज चेंज करवानी है, कुछ चीज ज्यादा प्रैक्टिस करवानी है। अब जैसे कुछ चैप्टर्स होते हैं जैसे इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री हो गया, आयनिक इक्विलिब्रियम होता है, ये टफ होता है, है ना, तो हम लोग एक बार तो प्रैक्टिस कर ही रहे हैं इसकी, लेकिन बच्चा जनरली बोलता है कि सर एक और बार आयनिक इक्विलिब्रियम करा दीजिए, एक और बार इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री करा दीजिए, तो वो फ्लेक्सिबिलिटी है वो हम लोग कर लेंगे, है ना, वो हम लोग डिस्कस करेंगे जब आप लोग बैच में आएंगे तो आप लोगों का, आप लोगों के साथ ये बिल्कुल डिस्कस किया जाएगा, ठीक है। तो बेटा ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, लगभग लगभग हम लोग 4000 से 5000 क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, चैप्टर वाइज भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करने वाले हैं, फुल लेंथ भी मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करने वाले हैं, डाउट सेशंस आपके डाउट सेशंस रेगुलरली लगवा देंगे, ठीक है। स्पार्टन कोड लगाना है आप लोगों को और एनरोल हो जाना है, और जो आप लोगों को लास्ट प्राइस पड़ेगी वो पड़ेगी बेटा 449। देखिए प्राइस की कोई बात नहीं है, है ना, this is the most affordable, है ना, इससे ज्यादा यार, इससे ज्यादा आप लोगों को इतना जो वैल्यू प्रोवाइड करी जा रही है वो नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो आप लोगों को स्पार्टन कोड लगाना है, इसमें एनरोल करिए, एनरोल करिए और अच्छी तरीके से अपनी क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए। एक क्लोज्ड एनवायरनमेंट में पढ़ोगे जहां पे आप लोगों के डाउट्स क्लियर हो रहे हैं, जहां पे आप लोगों को आप लोगों को एक पढ़ने का माहौल मिल रहा है, कोई स्पैमिंग नहीं हो रही, तो आप लोग खुद देखोगे बेटा अपने आप में इंप्रूवमेंट कितना आएगा, ठीक है, है ना। जो कॉस्ट है वो बहुत ही मिनिमम रखी गई है, 449 है, इसमें आप आइए, जुड़िए और 27 मार्च से फटाफट से हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारी प्रिपरेशन, ताकि एक शानदार गवर्नमेंट कॉलेज में हम लोग जा सके, ठीक है। 27 मार्च से स्टार्ट हो रहा है। कोड बेटा आप लोग स्पार्टन लगा दीजिएगा और प्रॉपर्ली इसमें एनरोल हो जाइएगा। अभी भी कोई भी डाउट बचा है बेटा तो बिंदास कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं कमेंट सेक्शन पढ़ रहा हूं, सारे कमेंट्स पढ़ रहा हूं, उनके डाउट भी आप लोगों के क्लियर कर दूंगा। आप लोग बिंदास कमेंट सेक्शन में लिख के जाइए आपके जो भी डाउट हो, ठीक है। इस वीडियो को बेटा खूब सारा प्यार दीजिएगा, लाइक करिएगा, बहुत मेहनत लगी है यार, है ना, बहुत टाइम से मैं इस बैच पे लगा हुआ था और ये फाइनली अब लॉन्च हो रहा है, तो इसको यार खूब सारा लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ। जितने ज्यादा बच्चे आएंगे उतना ज्यादा हम कंपटीशन का माहौल अंदर क्रिएट कर सकेंगे, एक क्लोज्ड एनवायरनमेंट में पढ़ाई कर सकेंगे, ठीक है। तो make sure you share this video with your friends and subscribe to our channel also. चलिए अच्छे से पढ़िए, take care everyone, have a great day, see you guys, bye bye.